MS PowerPoint 2016 के इस अध्याय में आप जानेंगे MS PowerPoint 2016 का परिचय, MS PowerPoint 2016 स्टार्ट करना और साथ ही जानेंगे quick access toolbar, ribbon, slide pane इत्यादि के बारे में। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें। microsoft PowerPoint के कई वर्जन्स पहले आ चुके हैं और हर नए वर्जन में microsoft द्वारा कुछ नए फीचर्स ऐड किए जाते हैं। साथ ही उसे कार्य करने की दृष्टि से आसान बनाया जाता है। MS PowerPoint का उपयोग मुख्यतया स्कूल्स में, ऑफिस मीटिंग्स में, सेमिनार्स में, किसी भी प्रोजेक्ट को प्रेजेंट करने के लिए किया जाता है। microsoft PowerPoint 2016 इसके पुराने सभी वर्जन से अधिक उपयोगी है। इसमें कई नई चीज़ें दी गई हैं, जैसे ऑनलाइन फ़ोटो या पिक्चर्स इंसर्ट करना, ऑनलाइन वीडियो इंसर्ट करना, वन ड्राइव ऑप्शन की सहायता से प्रेजेंटेशन को ऑनलाइन सेव और शेयर करना। इसके अलावा इसमें कई नई तरह के एनिमेशन इफ़ेक्ट, थीम्स आदि दिए हुए हैं, जिनकी सहायता से आप अपने प्रेजेंटेशन को आकर्षक बना सकते हैं। तो आइए अब आपको microsoft PowerPoint 2016 की प्रारंभिक जानकारी दे दें। सबसे पहले स्टार्ट या विंडो बटन पर क्लिक करें। ऑल प्रोग्राम्स में जाएं और यहाँ से PowerPoint 2016 पर क्लिक करें। ये PowerPoint 2016 ओपन हो गया है। लेफ्ट हैंड साइड में आपको वो फाइल्स दिखाई देंगी जिन पर आपने पहले काम किया होगा और उन्हें आपको ढूंढना नहीं होगा। आप डायरेक्टली यहीं से क्लिक करके उनको ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर कई तरह की टेम्पलेट दी हुई हैं, जैसे गैलरी, पार्सल, वुड टाइप इत्यादि। इनकी सहायता से आप अपनी पसंद और आवश्यकता के अनुसार अपना प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। जो भी टेम्पलेट आप सेलेक्ट करना चाहते हैं उस पर क्लिक करें। अब ये देखिए, इसमें कुछ और कलर ऑप्शंस भी आ रहे हैं। इनमें से जो भी आप चाहें वो चुन सकते हैं और उसको फिर खोलने के लिए क्रिएट पर क्लिक करें। अब हम PowerPoint 2016 बंद कर देते हैं। ये हमने देखा PowerPoint ओपन करने का एक तरीका। अब दूसरी तरह से इसे ओपन करके देखते हैं। स्टार्ट पर क्लिक करें, नीचे बॉक्स में PowerPoint 2016 टाइप करें। ये देखिए सबसे ऊपर ये नाम आ गया है। अब आप चाहें तो एंटर प्रेस करें या फिर इसी पर क्लिक करके इसे खोल लें। हम इसमें अभी ब्लैंक प्रेजेंटेशन चुन रहे हैं।
PowerPoint के फीचर्स का उपयोग करने से पहले हम इसके इंटरफेस के बारे में जानेंगे। साथ ही हम ये भी समझ जाएँगे कि ज़रूरत के समय कौन सा टूल हमें कहाँ मिलेगा। इस विंडो में सबसे ऊपर आपको Title Bar दिखाई देगा। जिस भी नाम से आपने फ़ाइल सेव कर रखी होगी, वो नाम आपको यहाँ पर दिखाई देगा। लेफ़्ट साइड में यहाँ आपको Quick Access Toolbar दिखाई देगा, जिसकी सहायता से आप ज़्यादातर काम आने वाले फीचर्स जैसे सेव, अनडू, रीडू इत्यादि का उपयोग कर सकते हैं। आप इनमें अपनी ज़रूरत के अनुसार ऑप्शंस ऐड भी कर सकते हैं और जिन ऑप्शंस की उपयोगिता नहीं है उन्हें हटा भी सकते हैं।
यहाँ पर आपको Ribbon मिलता है जिसमें अलग अलग टैब्स होते हैं जैसे फ़ाइल, होम, इंसर्ट, डिज़ाइन इत्यादि।
जब भी हम PowerPoint ओपन करते हैं तो by default home tab selected होता है।
हर टैब में अलग अलग ब्लॉक्स और उनके फीचर्स होते हैं जैसे होम टैब में clipboard, slides, font, paragraph, drawing, editing इत्यादि ब्लॉक्स होते हैं और उसके अंदर उनके फीचर्स होते हैं। इसी तरह से इंसर्ट टैब में स्लाइड्स, टेबल्स, इमेजेस, इलस्ट्रेशंस इत्यादि ब्लॉक्स होते हैं। हर टैब में आपको इसी तरह से अलग अलग ब्लॉक्स और उनके फीचर्स मिलेंगे।
यहाँ पर व्यू टैब के पास में टेल मी नाम का एक नया एडवांस्ड फीचर है। इसका उपयोग करने के लिए या तो यहाँ पर क्लिक करें या फिर अपने कीबोर्ड पर ऑल्टर और क्यू कीज प्रेस करें। इस ऑप्शन की सहायता से आप PowerPoint के किसी भी ऑप्शन पर शीघ्रता से पहुँच सकते हैं। मान लीजिए आपको सर्च करना है सिंबल ऑप्शन, तो आप यहाँ टाइप करें सिंबल। ये देखिए ये ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इस पर क्लिक करके आप इसे यूज कर सकते हैं। राइट हैंड कॉर्नर पर आपको Ribbon डिस्प्ले ऑप्शन मिलता है, जिसकी सहायता से आप इस Ribbon को हाइड या अनहाइड कर सकते हैं। इसमें तीन ऑप्शंस हैं। पहला है ऑटो हाइड Ribbon. अगर आप इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो ये ऊपर जो Ribbon था वो हाइड हो गया है। जब भी आप उसे वापस चाहें तो ऊपर माउस ले जा करके क्लिक कर दें तो वो Ribbon आ जाएगा और उसके बाद फिर नीचे कहीं पर क्लिक करेंगे तो ये Ribbon अपने आप हाइड हो जाएगा। इसमें दूसरा ऑप्शन है शो टैब्स। इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने पर टैब्स आपको नजर आएँगे, पर उनके अंदर जो ब्लॉक्स होते हैं या कमांड्स होती हैं वो नजर नहीं आएँगी। उनको देखने के लिए जिस भी टैब की कमांड्स या ब्लॉक्स आपको चाहिए उस टैब पर आप क्लिक कर दें तो ये देखिए नीचे उससे जुड़े हुए सारे ब्लॉक्स आ गए। नीचे कहीं भी क्लिक करने पर ये कमांड्स वापस से हाइड हो जाएँगे।
तीसरा ऑप्शन है शो टैब्स एंड कमांड्स। इस पर क्लिक करने पर आपको सारे टैब्स और सारे कमांड्स नजर आएंगे और क्लिक करने पर भी ये हाइड नहीं होंगे। फिर इसके बाद आपको मिनिमाइज, रीस्टोर और क्लोज के बटन्स मिलते हैं। Ribbon में सबसे पहला टैब होता है फाइल का, जिसमें आपको न्यू, ओपन, सेव इत्यादि ऑप्शंस मिलते हैं। यदि आप PowerPoint 2007 पर काम कर रहे हैं तो ये ऑप्शंस आपको ऑफिस बटन के अंतर्गत मिलेंगे। देखिए, ये न्यू, ओपन, सेव इत्यादि ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। इस एरो पर क्लिक करने पर आप वापस मेन स्क्रीन पर आ जाएंगे। यहाँ पर जिस स्लाइड पर आप काम कर रहे होते हैं वो स्लाइड दिखाई देती है। जैसे इस स्लाइड पर दो बॉक्सेस बने हुए हैं, इन्हें कहते हैं टेक्स्ट प्लेस होल्डर। पहले वाले बॉक्स में लिखा हुआ है क्लिक टू ऐड टाइटल। इसमें क्लिक करके आप जो भी टाइटल देना चाहें वो दे सकते हैं। और नीचे वाले बॉक्स में लिखा है क्लिक टू ऐड सबटाइटल। इसमें क्लिक करके आप जो भी सब टाइटल देना चाहें वो दे सकते हैं।
आप चाहें तो इन बॉक्सेस को छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं।
इसे छोटा या बड़ा करने के लिए आप उस पर क्लिक करें और उसके बाद ये जो आपको छोटे-छोटे सर्कल्स दिख रहे हैं, यहाँ पर माउस ले जा करके उसे ड्रैग करके आप छोटा या फिर बड़ा कर सकते हैं। लेफ्ट साइड में स्लाइड पैन होता है। हम जितनी भी स्लाइड्स इंसर्ट करते हैं वो सब यहाँ पर दिखाई देती हैं और यहाँ से हम एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड पर जा सकते हैं। स्लाइड पैन को छोटा या बड़ा करने के लिए ये जो बीच में एक लाइन दिखाई दे रही है, इस पर माउस ले जाकर के क्लिक करें और उसके बाद लेफ्ट या राइट साइड में ड्रैग करके आप इसे छोटा या बड़ा कर सकते हैं।
एक से ज़्यादा स्लाइड्स इंसर्ट करने पर राइट हैंड साइड पर आपको स्क्रॉल बार दिखेगा। इसकी सहायता से भी आप एक से दूसरी स्लाइड पर जा सकते हैं। ये देखिए, अभी हम फर्स्ट स्लाइड पर हैं। जैसे जैसे हम स्क्रॉल बार आगे बढ़ाएंगे या नीचे की तरफ आएंगे तो ये हम अगली स्लाइड पर पहुंचते जाएंगे।
आइए अब हम स्क्रीन के नीचे के हिस्से के बारे में समझते हैं। ये Status Bar है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हम किस स्लाइड पर हैं और इस फाइल में कितनी स्लाइड्स हैं।
इसके अलावा आप अपने प्रेजेंटेशन के बारे में कोई नोट या कमेंट भी दे सकते हैं, पर ध्यान रखें कि जो नोट या कमेंट आप देंगे वो स्लाइड शो प्रेजेंट करने पर नजर नहीं आएगा। इसके बाद यहाँ पर अलग-अलग प्रकार के व्यूज हैं जिन्हें हम बाद में समझेंगे। यहाँ जूम का ऑप्शन है जिसकी सहायता से आप स्लाइड को छोटा या बड़ा करके देख सकते हैं।
यहाँ से हम fit slide to current window option भी चूज़ कर सकते हैं, जिससे स्लाइड विंडो स्क्रीन के साइज़ के हिसाब से फिट हो जाएगी।
MS PowerPoint 2016 के इस अध्याय में आपने जाना MS PowerPoint 2016 का परिचय, MS PowerPoint 2016 स्टार्ट करना और साथ ही जाना quick access toolbar, ribbon, slide pane इत्यादि के बारे में। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।